जब आप अपने वर्क प्लेस पर होते हो तो जनरली यहां पर इटालियन में बात की जाती है या इंगलिश में चलता है इटालियन बोलना पड़ता है आपको अगर इटालियन नहीं आएगी तो आप फूचर में ग्रोथ नहीं कर पाऊगी और आपको एक है ना मतलब थोड़ा सा उस नजर से देखते है कि नहीं आ रहे है, मतलब इटालियन नहीं बोलता है, तो वो आपकी मतलब थोड़ा सा वो होता है, वो सबसे इंपोर्टेंट है, बड़े लोग कहते हैं कि saving is very important, अगर आप कितना कमाया है, पचास लाग का packages, एक Hi guys, welcome back once again to another video, this video again from Venice with Pius, पहला वीडियो जो पायस के साथ बनाया था, उसमें हमने पायस की जर्नी बताई थी, इंडिया से इटली वाली, आज जो वीडियो में है, वो बताने वाले हम की यहां का working culture कैसा है, और Italian government क्या के बेनिफिट देती है यहां के वर्कर्स को, तो पायस once again welcome to our channel, thank you Nipansu, thank you so much, तो जो है पायस, आप लोगो वैसे तो वीडियो जानती होंगे, बट जो नहीं जानती, जुन्होंने पहला वीडियो नहीं देखा, थोड़ा से इंट्रोड़क्शन देदेंगे, आप यहां पर क्या करते, कैसे आए, कैसे आए, my name is Pius, I am basically from Rajasthan and now I am I am in Italy, like 3 years old, I am here in Italy and I am here on work permit, I was here on the first student visa, I am here on the first student visa, I am here on the first student visa, I am here on my job, so right now I am currently working. अभी क्या पोजिशन है और कहां पर रहे है आपका जॉब? अभी क्या पोजिशन है और कहां पर रहे है आपका जॉब? क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं यहां पर काम करने के थोड़ा सा बताएंगे यहां पर बहुत सारे बेनिफिट्स है अगर मैं एक एक करके बताना चाहूं तो बहुत सारी लंगी लिस्ट है बट यहां पर बैनिफिट्स है मैं आपको मेजर बैनिफिट्स बताना पेनिफिट्स मिलता है कि आपकी जो सेलेरी होती है वो इंडिया से तो काफी अच्छी ही मिलती है बिल्कुल सब्साइब पैकेज के इसाब से भी बहुत अच्छा मिलता आपका एच्पन भी नहीं हो तो भी आपको इस्टार्टिंग सेलेरी भी आप बांद के चलो आप 1200 इस मतलब मिली जाता है अगर आप अच्छी कंपनी में कहीं पे जॉब कर रहे हैं तो उनके लिए एक ऐसा रहता है कि उनका एक सिस्टम होता है कि आपको सेलेडिक के एक्स्ट्रा आपको क्या-क्या पैमेंट आपको मिलेगा जो आपका कॉंट्रेक खतम हो रहा है मैं आपको सिंपल लैंग्विज में बता रहा हूँ कि आपका कॉंट्रेक है 6 महीने का तो आपने 6 महीने काम किया आपका स्टार्ट हो रहा है जनवर इसे लेके और मान लो आपका नवंबर तक 11 महीने का कॉंट्रेक आप मान लो नवंबर में आपका कंप्लीट हो रहा है तो आपको सैलेरी नवेंबर तक तो मिलेगी मिलेगी उसके अलवा आपको आपकी गव्लम्टारे क्या रहे हैं आपके जो आ ऐह सार है आपके जब आ तो आपके हाथ में झाली के To आपके हधाने आप唯ा जाता है उस दोरान क्या करते हूँ, आप और ही ताइम पास करते हो। आपके पास में जॉब नहीं हो तो प्रक्स स्टम होने के बाद और जॉब जाते हैं、 थैस्प स्काहिश हो, हैं जॉब करते हो अब प्रक्स होग क्या है। ो वो करके आपको जो तक्स कटा है वह ऐपको तेक्स को रिफंट मिले गा वह आपको गवर्मेंट आपको देगी और गवर्मेंट आपको उसमें पैसा चशाके कि देगी ठीक है जैसे आपका टेक्स कट रहा था तीन सो चार सो एरो आपका टेक्स कट रहा था यह था जो तीन्हा डूल्मेटहजीृれた प्रुक्स जितना टेक्स गया है वह वापस आपको refund हो जाए गारे तो मोटा मोटी आपको सारे 900-900 EUR के संपिंग आपको मिल जाए क्या वात है क्या वात है तो अ र माइने तो आपने अपलाई किया थै के गभी ये मैंने एक बार मैंने त्राय किया था क्यों नहीं गयार मैं बाइ एक बता रहे हैं खुझी को तो मैं खुद भी ट्राय करूभ और मेरे को हर महीन लिबान सु घर माइनмов पाई मेरेको е 100-H people जब मेरा कॉंट्रेक आया बल्योनी का हाथ में उसी तीन मैंने वो दोमांदा बंद करवा गया इसमें किसीन और होता है अगर आप इसको बंद नहीं करवाते हो अगर आप दोमांदा के टैक्स के पैसा ले रहे हो तो आपको गॉर्वर्मेंट आपसे डबल चार्ज करेगी एज पैनल्टिंग आपको उनको डबल पैसा देना पड़ेगा ठीक है आप उनसे बच नहीं सकते तो अच्छा है वो आप आपको क्यों दे का पैसा है बयुक्राइब जाप ने जिसको अइपन अंप अपलोइमंट जो अपन बोलते है तो वो आपको पैसा इसलिए और लिग्या तो भी आपको पैसा देगी इसलिए यहां के लोगोद जनरली इतने स्ट्रेस नहीं रहते कि जॉब चली गई है यह जब कि उनको पैसा मिलेगा फिर एक और होता है फेरा करके होता है और एक होता है 14 दीशे सीमा और 3 दीशे सीमा आपको एक सेलेरी और एक्स्ट्रा मिलेगी इनको आपके 15 दीशे सीमा और 14 दीशे की ऐसे कि आपका उनवंबर को कौंट्र सेलेरी यहां पर यूजली आती है 15 दिशंबर के आज सकने ठीक, आपको 15 December, जब आपकी salary आएगी 15 December को, नवंबर की salary प्लस कतोर दीसे सिमा, कतोर दीसे सिमा ये होता है कि आपने जितने महिने काम किया ना, उसका पूरा total मिला के, मतलब एक महिने का 200 EUR मान लो, अच्छा, आपका 11 महिने का contract तक, 11 into 200, कितना हो, 2200, 2200 EUR वो आ गई, ठीक है, आप है ना, प्लस करते जाना दीपांसु भाई, मैं आपको, मैं आपको बता रहा हूँ, 11, 2200 EUR प्लस आपकी salary, आपकी पकड़ लो, मोटा मोटी salary, आपकी 1500 EUR, ठीक है, एक minimum salary, 3700 हो गए, 3700 हो गए, आपके त्रे दीसे सिमा भी, वही सेनरियो होता है, त्रे दीसे मार्च, अपरेल, माई, जून, जुलाई, साथ महीने, तो साथ महीने के हिसाब से वही 200 EUR, 1400 EUR हो गए, 3700 पर 1600 EUR, कितना हो गए, यह हो गए, 1500 EUR हो गए, ठीक है, अब आपका आता है TFR, अच्छा, TFR आता है जो आपने overall कितना काम किया है, वह आपको एक salary आप extra माल लो, व कितना हो गए, आप यह 500 EUR, 1500 EUR, 7100 EUR, हाँ, वह आपको मिलना ही मिलना, क्या बात है, वह कहीं नहीं जाने वाला है, अब उसमें, अब उसमें, गड़ बड़ हो गए, पर हाँ, फिर भी 5 लाग के आसपास हो गए, पांस लाग से तो बाहर हो गया, एक चीज और है, दिपान और जो एक PR करके जो चुटिया मिलते है फेरा की, एक और होता है, मैंने बताना भूल गया मैं, आपको हर महीने, अगर को अच्छी कंपनी होगी, आपको वीकली दो आप मिलेंगे, ठीक है, आपको कभी भी आपको दो आप मिल सकते, कि कंपनी के ओपर डिपेंड करता है, व और उसमें किया, तीन चुटीया आपको extra मिलेगी, दो चुटीया बोलते है, फेरा, और एक चुटीया बोलते है, पिया, ठीक है, अगर आप जासे कि तीन चुटीया आप नहीं लेते हो, तो आप तो आप जब भी इंडिया जाते हो, तो आपको paid holiday भी मिलेगा, तो तो तीन क्वाइब दाता है यह महीने में पेरा में हुदा था किल दुगोजा, मिलती है कि अधरन के अलावा वा था क्रीट तीक है था किल शॉली में मुद्दी नहीं काम करना है क्या बात है तो यह अच्छी जगह पर ही होता प्रोफिशनल जहां पर जॉब्ट लाइक गवर्मेंट जॉब्ट जॉब्ट और इसके लावा पाइस और क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं यह मैंने एक मेजर बेनिफिट्स बता है मेडिकल तो कंपनी देते हैं और आप चुटी अनका नहीं लेते हो तो आपको एक्स्ट्रा पेमिंट भी देते हैं अच्छा एक्विट्स का पात है तो मतलब पहला आपने बोला डिसो कुपा तो जिसमें नहीं भी काम करेंगे तो भी आप और आप अपको प्यूमेंट करेंगी दूसरा आपने बताया था कि वो वह यार क्या बात है और अकुमेंडेशन और मेडिकल इंशॉर्णेस भी कही बहुत मुस्ली जो है अगर जैसे कि एकुमेंडेशन में ऐसा रहता है कि गाइस की शेरिंग ऑप्शन मिलता है जैसकि वन रूम हो गया एक बैड इदर लगा हुआ एक बैड उदर लगा हुआ करता हूँ मैं यालग पर डाल के मैंने प्लेट देख लिया है मतलब आपने और ले रखा है मेरे लिए तो मेरे एक फूड़ा प्राइवेसी पसंद राण थैस इसी कारण तो कंपनी कहने का मतलब कंपनी आपको पैसा भी देती है कईका मैं आपको फूर एलाउंसिम भी दे और अगर आप कष्णा भी आप आप किसी कंपनी में काम कर रहे हो या अधी अर्लिजिनियर आप् टीम बाट किया झाहती है या इंगलिश में चलता है इच्छे आपको अगर Italian नहीं आएगी तो आप फीचर में ग्रोथ नहीं कर पाएगी और आपको एक हैना मतलब थोड़ा सा उस नजर से देखता है कि नहीं आप यह मतलब Italian नहीं बोलता है तो वह आपकी मतलब थोड़ा सा वह होता है के आफ आपको थोड़ा बहुत लेंट़ पर तो आपको harina बस मुझे 8 घंडे करनी है, 8-Ghande काम करके फिल में आ जाता हूं गर पे जनरलली इनके festivals कब कब होता है? हाँ, एक छीज और है. आपने फेस्टीवल का नाम बताया. वेनिस में एक ऐसा रूल्स है, जब आपके बस के स्टाइक हो रही है. आपकी फेरी की स्ट्राइक होती है. हर मेंने यह दो बार स्ट्राइक होती है. अच्छा ठीक करके कंपनी है जो फैरी और बस चलाती है वैनिस में लोकल ठीक है अगर उनकी इस्ट्राइक होती है तो आपको एक्स्ट्रा सैलेडी भी मिलेगी अरे क्या हुआ यह मुझे अभी बात पता चलिए जो मेरी नेक्स मुस्तवाद पागा मैंने चेक किया तो मुझ यह अगर इसे कंपनी में फिर भी ताप काम पे तो आया है नो आप क्यूंकि अगर मैं चल के जाता हूं अगर फैरी बाइचांस बन दे पैरी मतलब की गईज वाटर बस लाईके बोट ओके वह अगर बन दे तो मैं पैदल जाता हूं तो मुझे 15 मिन लगते अगर मैं फैरी कि इस्ट्राइक होते है या कुछ भी फेस्टिवल्स होता है इनका तब भी आपको एक दिन की सेलेरी एक्स्ट्रा मिलेगी अरे क्या वात है तो मतलब यहां पर देखा जाता हूं काफी यूरोपन कंटर्स भी यह देखा है कि राइट टू राइट से एंपलोई के पास बहु मैं अटा लुमक्त में यहां आपको मिलेंगी या कि इन इन दोनों को कंट्राइगे लान में अब connected कर सकता हूं मिलानमें अगर अगर अपको मिलेगी मिलान में एक्सपेंसेज ज्यादा है और वहां पर आपकी एक जो कमफर्टने से वह आपकी खतम हो जाएगी आपको ट्रें में ड्रेल करना डेली आपको ज्यादा भीड़भार एक राके में रहना है और मैं चाहूंगा कि वेनिश पे लोग भी बड़े कम रहते हैं आप तो जानते हो हैं और यहां पर टांस्पोर्टेशन की सुविधा भी बहुत इजीली अपन कर सकते हैं यहां पर कोई मेट्रो वेट्रो तो है नहीं है ताकि किसी को परेशा नहीं हो कि मिलान में क्या है एक बार मतलब कोई इंसान जाएगा तो वो एक फोड़ा कन्फिस हो जाता है कि कहां पर उतरना क्या करना है क्या नहीं अपर कफी एज इजि प् horsepower प。 पूर टोरिजम पूर वैनिस ही आता है.. Mapsा collect में फ़ही रते है कि हमको मानल मतली एटना सेव कर लेते हो हम उनिए कि ऐसे कोई लोग इंडिन खाना है बर्रकते बनाना तो अगर में गर पर इंडिन खाना कि ब तो 200 यरो के आसपस ब्रॉसरी आ जाती है अगर में इंडियन्स बनाता हूं तो ठीक है और मेरा रहने का रेंडवेंड पकड़के मोटा मोटी सेविंग की बात करू तो मैं.. इंडियन में बता दूमे को पास अचा इंड्यन में बता ना है दो लाक के आर्व में सेव कर ले तो बांसो यरो में इसलिए में ने कत किये मैं उससे तो ज़्यादा ही करता हूं दिपांसु भाई क्योंकि मुझे टिपसी बीडिय रहता है कि आपको पता होस्पिटालीटी मे एक सेनेरियो रहता है, तो टीप्स भी हमको हर विकली मिल जाती है, सोड मतलब 80-90 एरो मिल जाती है, ठीक है, तो उनसे मेरा खच्छा हो, मतलब निकल जाता है, टीप्स है, मैं सेलेरी को तो टच भी नहीं करता हूं, बट मैं आपको बता रहा हूं, गर में मोटा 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 कि दो लाग तो कहीं नहीं गए, 500 एरो में इसलिए बता रहा हूं कि कहीं बाहर चले गए, कहीं मतलब मोबाइल का रिचार्ज करवा दिया, फेरी का पास बनवा दिया, मतलब वही जो मंतली जो रिचार्ज करवाना पड़ता है, वो हो गया थोड़ा बहुत और ठोड़े ख करता है कि आप कैसे सेविंग कर रहे हो और आप कैसे खर्चे, आप कैसे उनको मैंटेन करते हो, क्योंकि बड़े लोग कहते है कि सेविंग इस वेरी इंपोर्टेंट, अगर आप कितना कमाया है, पचास लाग का पैकेजे, एक करोड का पैकेजे वो कोई माइने नहीं रखत थैंक यू, हुआ तो हम फिर एक और वीडियो बनाएंगे, ठीक है, अल्दर बेरी बेस्ट, थैंक यू सो मच, बबाए, बाए, बाए, बाए,